हेलो स्कूडेंट मैं डॉक्टर सचिन दूबे उत्राकन मुख विश्यू द्याले से आज हम फिर से ही स्टार्ट कर रहे हैं एक नए टॉपिक से जोके हम लोग कर रहा है इनकम टैक्स क्रिवर्ण हम लोग ने कुछ चरचा किया था इसमें इनकम टैक्स की मिनिंग आरें 10 दूसरे शेशनements की SSE कौन होता है इन सब चीजों पर हम लोगों ने पिछे प्रिवियस क्लास पर चर्चा किया था इसके बाद हम लोग आज दूसरे सेशन में हम लोग income tax में ये चर्चा करेंगे कि किस तरीके से income पर tax लगाया जाता है प्रिवियस क्लास में हमने ये देखा था कि कोई भी परसन जो की income कमाता है चाहे वो individual हो या company हो या firm हो या HUF हो या association of person हो या body of individual हो वो अगर कोई भी income किसी वर्स कमाता है तो जिस वर्स वो income कमाता है उसे हम कहते हैं previous year लेकिन जो कमाई हुई income है उस पर अगले वर्स tax का payment करता है जिसको हम लोग assessment क्याते हैं मतलब एक वर्स वो पैसा पहले कमाते हैं फिर next year assessing officer उस individual या SSE की income को assess करता है फिर उसके बाद tax liability find out की जाती है तो ये प्रश्न होता है कि आखिर income tax जब लगाया जाएगा तो उसके income पर किस तरीके से tax की calculation की जाएगे कोई ने कोई एक standard होना चाहिए कोई एक मापन होना चाहिए जिसे ये पता चले कि इतनी income पर कितनी tax liability बनती है ठीक है तो इसके लिए government ने एक rule बनाया है income tax act 1962 और income tax rule 1961 और income tax rule 1962 में assessing officer को income को assess करने के लिए income पर tax liability find out करने के लिए एक slab rate बनाया हुआ है और उस slab rate के according हम income पर tax liability find out करते हैं तो लेकिन government ने दो तरीके के rule बनाया हुए है दो तरह के कौन से rule है एक है new tax regime और दूसरा है old tax regime finance act 2023 इस बार finance act 2023 में government ने new tax regime देखा लिया हुआ है और दूसरा के रहा है old tax regime लिया हुआ है तो हमारे जो new tax regime है finance act 2023 में इसको default कर दिया गया है और इसको जो है compulsory न करके इसको optional कर दिया गया है जबकि finance act 2023 से पहले क्या होता था कि default हमारा old tax regime था और हमारा new tax regime जो है optional लेकिन 2023 में इस बार new tax regime को क्या कर दिया गया है default कर दिया है कि मतलब compulsory है इसको ही choose करेंगे इसके according ही हम income को assess करेंगे और tax liability को find out करेंगे लेकिन अगर SSE अगर यह चाहता है कि नहीं हमारे income का assessment old tax regime के according हो तो यह भी हो सकता है ठीक है यह अब optional हो गया है अच्छा income tax में income को जो elaborate बनाया गया है जिसमें हम income को assess करेंगे new tax regime के according और old tax regime के according वो कैसे कैसे है पहले हम लोग देख लेते हैं new tax regime का new tax regime में up to three lakh rupees तब क्या है एक से मतलब no tax लेकिन जैसे ही थ्री लेक से अप्टू शिक्स लेक कितना है फाइव परसेंट है शिक्स लेक से अप्टू नाइफ लेक कितना है टेन परसेंट है नाइफ लेक से अप्टू 12 लेक तर कितना है 15 परसेंट है फिक 12 लेक से अप्टू 15 लेक तर कितना है 20 परसेंट है और मोर देन 15 लेक से कितना है 30 परसेंट है और मोर देन 15 लेक से कितना है 30 परसेंट है ठीक है मतलब new tax regime के according ये एक slab बना दिया गया है कि कि इसी तरीके से हम income पर tax liability हम find out करेंगे ठीक है old tax regime में जो slab rate दिया गया है वो दिया गया है age के according जिसमें सबसे पहले बताया गया है कि किसी भी person की जो age है individual की अगर less than 60 year दूसरा बताया गया है more than or equal to 60 year लेकिन less than कितना 80 year और तीसरा बताया गया है more than 80 year इसका मतलब जो old tax regime है हमारा वो अब age के according दिया गया है वो individual जिनकी age 60 से कम हो वो पहले slab में fall करेंगे दूसरा जो कि जिनकी age 60 से जादा हो या 60 हो लेकिन 80 से कम हो वो दूसरी slab rate में fall करेंगे और तीसरा जिनकी age 80 या 80 साल से जादा हो वो new tax regime में तो हमने देख लिया कि हमारा जो income है वो इस तरीके से slab बनाया गया है और जो rate apply होगा वो rate ऐसे ऐसे दिया गया है लेकिन old tax regime में age के according दिया गया है और age में अलग-अलग rates बताये गया है जैसे अगर हम बात करते हैं first of all पहला जो हमारा slab rate है जो कि 60 years से कम है उसमें बताया गया है कि up to 2,50,000 तक क्या है नेल कोई tax नहीं लगेगा लेकिन जब income धाई लाग से ज्यादा जाये कहां तक 5 लाग तक तक उसमें कितना लगेगा 5% फिर जैसे ही 5 लाग से 5 लाग से up to कितना 10 लाग उसमें rate कितना लगेगा 20% और जैसे ही हम 10 लाग से उपर जाते हैं तो कितना rate लगेगा 30% ठीक है लेकिन दूसरे slab में हम आते हैं तो इसमें जो exemption कि limit है up to कितनी है 3 लाग तर ये निल है लेकिन 3 लाग से उपर गए और कहां तर 5 लाग तर तो rate क्या लगा 5% उसके बाद 5 लाग से हम गए कहां तर 10 लाग तर तो rate कितना लगा आपका 20% और जैसे ही हम 10 लाग के ऊपर हमारी income जाती है तो कितना हो जाता है rate 30% लेकिन जो तीसरा slab है जिनकी age जो है 80 या 80 साल से ज्यादा है उनके लिए exemption limit कितनी बनाए गई है 5 लाग तर 5 लाग तर उनके exemption limit है कोई tax नहीं लगेगा लेकिन जैसे ही 5 लाग से उपर जाए कहां तर 10 लाग तर तो वहां पर rate क्या लगता है 20% और जैसे ही 10 लाग से उपर जाता है तो rate हो जाता है कितना 30% ठीक है एक एक जाम्पल की ज के से income calculate किया जाता है ठीक है जिनका age है कितना 45 यह और उनकी income कितनी है income है 8 लाग अब हमें tax liability find out करना है हम एक बार इसको calculate करेंगे new tax regime के according दूसरा हम calculate करेंगे old tax regime के according ठीक है तो पहले हम लोग new tax regime के according हम calculate करते हैं तो new tax regime हमारा क्या करता है कि up to 3 lakh वहां तर कोई tax नहीं लगेगा लेकिन हम जब 3 lakh के above जाते हैं और up to कितना 6 lakh तो हमारा किस rate से लगता है 5% तो जो Mr. X हैं उनकी income कितनी थी उनकी income है 8 lakh तो क्या 3 lakh तो हमारे शुरू के जो income है उसके तो कोई tax भी लग रहा है लेकिन 3 lakh से जब हम आगे बढ़ रहे हैं और 6 lakh तक आ रहे हैं तो वह income 8 lakh इसी में fall कर रही है तो इनके बीच का difference कितना है 3 lakh तो 3 lakh पर 5% लगाएंगे तो तो कितना हो जाएगा 15,000 ठीक है फिर उसके बाद पहता है 6 lakh 6 lakh अप टू कितना 9 lakh पर हमारा rate of tax कितना हो जाता है 10% अच्छा लेकिन हमारी income जो है वह 8 lakh है तो 6 lakh और 9 lakh के बीच में ही आपका income fall कर रहा है 6 lakh तक अपने income tax में के according income पर tax calculate कर लिया है 15,000 अच्छा 6 lakh से कितना अबब है 2 lakh तो हम क्या करेंगे जो हमारी income है 8 lakh 8 lakh में से हम क्या करेंगे यहां जहां तक हमने already tax calculate कर लिया है उसको हम minus कर देंगे और minus करेंगे तो कितना है बीच का difference कितना है 2 lakh दो लाग पर हम 10% लगाएंगे तो कितना हो जाएगा 28,000 इसना मतलब tax total calculate हुआ total कितना आता है 35,000 new tax regime के according Mr. X अगर 8 lakh की income earn करते है तो government को tax का payment कितना करना पड़ेगा 35,000 up to 3 lakh तक वोई tax नहीं 3 lakh से लेकर के 6 lakh के बीच का difference 3 lakh उसका 5% हमने लिट लगाया तो कितना आ गया 15,000 6 lakh से हम आगे बढ़ें तहां तक 9 lakh तक लेकि हमारी income जो है वो कितनी है 8 lakh है जो कि इसी के बीच पॉल कर रही है तो 6 lakh तक तो हमने ओलेडी tax निताल के रख लिया है वो 15,000 तो अभी हमें और income कितना हमारा इससे excess है 2 lakh तो इसी के बीच पॉल कर रहा है तो हम अपनी income को पकड़ें और कहां तक आल्लेडी tax लगा चुत है 6 lakh तो बीच का difference 2 lakh उस पर हमने 10 पॉसित लगाया तो 20,000 total हमारा जो tax calculate होकर के आ रहा है वो कितना आ रहा है 35,000 ये हमारा किसके according था new tax regime के according था अब इसके बाद हमने काम करते हैं इसी को हम calculate करते है old tax regime के according ठीक है तो हम सचे पहले यह देखेंगे कि जो हमारा old tax regime है तो ये कहता है कि जो slab बनाये गया है वो age के recommend बनाए गया है उसमें तीन स्लैब बनाए गए हैं जिसमें पहला जो स्लैब है वो कहता है 60 years से कामेज हो दूसरा कहता है 60 years या उससे ज्यादा हो लकि 80 से कम हो और तीसरा स्लैब कहता है क्या 80 से ज्यादा होना चाहिए तो Mr. X की जो age है वो कितनी थी 45 थी तो हमारा कौन सा स्लैब फॉलोग रहा है पहला स्लैब और पहला स्लैब क्या कहा रहा है कि अप्टू तो 2,50,000 तक उसमें कोई टैक्स चार्ज नहींता है लेकिन जैसे ही 2,50,000 से हम एबब होते हैं और कहां तक 5 लाग तक तो जो rate of tax है वो कितना है विया वो है 5 परसें तो हम देखेने कि Mr. X की income कितनी थी 8 राग थी तो इनकी बीच का जो difference है धाईलाग तो शुरू के जो income है उस पर तो कोई tax नहीं लग रहा है लेकिन उसके बाद 5 लाग से लेकर के 5 लाग तर के बीच का जो difference है वो कितना है धाईलाग है और धाईलाग पर हम कितना लगाएंगे 5 परसें तो कितना आ जाएगा 5,500 ठीक है अभी वी income उसकी इससे से जादा है 5 लाग से अच्छा से अ 5 लाग से लेकिन अब टू कितना 10 लाग है तो उस केस में कितना लगता है 20% ठीक है 5 लाग तक तो हमने tax liability find out कर लिया है वो कितना है 12,500 ठीक है अब क्या है Mr. X की जो income है वो इसी के बीच फॉल कर गई है तो हम क्या करेंगे लेकिन इससे ज्यादा नहीं है 10 लाग से ज्याद कितनी है 8 लाग है और 8 लाग में हम minus कर देंगे जहां तक already हम tax calculate कर चुके है 5 लाग उस पर हम 20% लगा देंगे तो 8 लाग में 5 लाग हमने minus किया तो कितना difference आ रहा है 3 लाग 3 लाग पर हम जो 20% करेंगे तो कितना आ जाएगा 60,000 तो टोटल टैक्स ये बन करके कितना आ जा रहा है 72,500 ठीक है अब तो 250,000 तक कोई टैक्स नहीं अगला 250,000 से 5 लाग तक कितना 5% उसका कितना आया 12,500 और 5 लाग से 10 लाग के बीच में जो rate लग रहा है 20% लग रहा है इनके बीच का difference तो 5 लाग है लेकिन income Mr. X कितनी है 8 लाग तक ही है जो कि इसी के बीच में ही पॉल कर रही है तो उनका income 8 लाग जहां तक अलेडी tax calculate कर चुके है 5 लाग हमने बीच में minus कर दिया इनके बीच का difference कितना है 3 लाग और 3,520% calculate है तो वो कितना आया 60,000 है total हमने calculate कर दिया कितना 72,500 यह हमारा किसके according है यह हमारा है old tax regime के according तो दोनों ही जो tax regime system है उसके according हम लोगों ने Mr. X की जो income थी 8 लाग उसकी tax को हमने calculate किया और calculate करने के बाद हमने find out किया कि tax liability बनती है तो Mr. X चाहे तो new tax regime के according भी अपने income access करा सकते है या old tax regime के according अपना income access कर सकते है जो भी उनके लिए feasible होगा वो कोई भी tax regime system हो follow कर सकते है ठीक है आगे आने वाले जो lecture में हम कुछ income tax के residential status के chapter को ने करके हम लोग आगे बढ़ेंगे तर तक के लिए धन्य बात क्छिए बात